नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Laxmikanth sixth edition की पार्ट 106 में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम लोग किस किस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं? Money Bills के बारे में। Financial Bills का इंट्रो लेंगे, Financial Bills के एग्जैक्ट टाइप्स हैं वो देखेंगे, but Financial Bills of type 1 और Financial Bills of type 2 को हम लोग अगली वीडियो में देखने वाले हैं। और इस वीडियो में हम लोग Ordinary Bill और Money Bill के फर्क को यहाँ पे एक्सप्लोर करेंगे। Article 110 में प्रॉपर तरीके से बता रखा है कि एक्चुअली में जो ये Money Bills होते हैं ये होते क्या हैं, डेफिनेशन क्या है Money Bills की और Financial Bill Money Bill से कैसे अलग होते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर अब तक आपने वीडियो पे लाइक का बटन नहीं दबाया तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। इस किताब को खरीद लीजिए मेरे साथ पढ़ने के लिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आपकी सारी जेन्युइन क्वेरीज के जवाब दूंगा। साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे लेक्चर्स की पीडीएफ मिलती रहती है। Laxmikanth स्पेक्ट्रम की दुनिया पर जितने भी करंट अफेयर्स की वीडियो बनाता हूँ उसकी पीडीएफ वहाँ डालता हूँ मैं। तो Article 110 ऑफ द Constitution में डेफिनेशन दे रखी है Money Bill की। अभी 110 आर्टिकल क्या बोलता है कि एक ऐसा बिल जो Money Bill है वो Money Bill तभी होगा if it contains only provisions dealing with all or any of the following matter. वो ऑल और any of the following matter आपके सामने स्क्रीन पे आ रहे हैं। और यहां पे बोला क्या गया Article 110 में, ध्यान दीजिएगा, a bill is deemed to be a money bill if it contains only provisions dealing, मतलब कि जो चीजें मैं अभी आपको बताने वाला हूं, जो 7 पॉइंट्स, सिर्फ इनसे अगर कोई बिल रिलेटेड है या इनसे रिलेटेड मैटर से रिलेटेड है केवल स्पेसिफिकली, तभी उसको Money Bill बोला जाएगा, नहीं तो वो Money Bill की कैटेगरी में नहीं आएगा। और Money Bill एक तरीके का Financial Bill होता है, अभी उस पर थोड़ी देर में आते हैं। Financial Bill 3 टाइप के होते हैं, उसमें से एक टाइप होता है Money Bill और एक टाइप होता है Financial Bill of type 1, दूसरा Financial Bills of type 2, उस पर बाद में आते हैं। तो भाई Money Bill होने की पहली जो रीजनिंग है वो क्या है? First, the imposition, abolition, remission, alteration and regulation of any tax. तो अगर किसी टैक्स को आप इंपोज कर रहे हो, हटा रहे हो, कम कर रहे हो, अल्टर कर रहे हो, रेगुलेट कर रहे हो, तो ये बोला जाएगा आपका Money Bill. ये टैक्स एक मेजर लेवल पे, लोकल लेवल पे अगर कोई टैक्स लगा रहे हो आप तो वो Money Bill की डेफिनेशन में नहीं आएगा। बट इनकम टैक्स एक्ट की बात कर लीजिए, कस्टम्स एक्ट की बात कर लीजिए, जीएसटी एक्ट की बात कर लीजिए, इनमें अगर आप कोई मेजर चेंज कर रहे हो तो वो एज अ Money Bill ही पास होगा पार्लियामेंट में। दूसरा, the regulation of the borrowing of money by the union government. Union government पैसा को किस तरीके से बोरो करेगा डोमेस्टिक मार्केट से, इंटरनेशनल मार्केट से, इसके रिलेटेड अगर जो नियम कानून उनको बदलना है तो आपको Money Bill लाना पड़ेगा। तीसरा, the custody of consolidated fund of India और the contingency fund of India. आपको पता है ना ये दोनों फंड क्या होते हैं। हमारे देश का जितना भी टैक्स कलेक्शन होता है, जितनी भी सरकार की कमाई होती है, वो कहाँ जाता है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जाता है। कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया में इमरजेंसी के बेसिस पे 500 करोड़ रुपया डाल के रखा जाता है और ये कंटीजेंसी फंड प्रेसिडेंट के डिस्पोजल पे होता है कि मान लीजिए ऐसी कोई चीज आ गई कि हमें इमरजेंसी में पैसे की जरूरत पड़ गई तो कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया से निकाल लेंगे।
तो भैया कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया और कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया, इसकी कस्टडी होती है पार्लियामेंट के पास। ओके, अभी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया और कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया में कोई पैसा डालना है या उसमें से पैसा विड्रॉ करना है, अभी पैसा डालना या पैसा विड्रॉ करने के तरीके को अगर आपको रेगुलेट करना है किसी भी चीज को, सीएफआई और ये जो कंसोलिडेटेड फंड है ऑफ इंडिया है, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया, इसमें किसी भी तरीके के जो पैसे की ट्रांजैक्शन है उसके नियम कानून को बदलना है, रेगुलेट करना है, तो वो किस तरीके से पास होगा? Money Bill की तरह पास होगा। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आपको पैसों का अप्रोप्रिएशन करना है, पैसा निकालना है, फाइनली पैसा निकालने के लिए एक बिल पास कराना है जिसको आपको अप्रोप्रिएशन बिल बोला जाता है, उसके प्रोसीजर में कुछ चेंजेस करने हैं तो वो Money Bill की कैटेगरी में आएगा। किसी भी एक्सपेंडिचर को आपको डिक्लेयर करना है कि this is an expenditure charged on the consolidated fund of India, ठीक है, तो वो Money Bill की कैटेगरी में आएगा। और increasing the amount of any such expenditure, यानी मान लीजिए कल की डेट में प्रेसिडेंट की तनख्वाह बढ़ा दी जाती है, प्रेसिडेंट की तनख्वाह आपको पता है it is charge on the consolidated fund of India, speaker of the Lok Sabha, chairman of the Rajya Sabha, ये सब वो ऑफिसर्स हैं जिनकी जो सैलरी है that is charge on the consolidated fund of India. अभी charge on the consolidated fund of India का मतलब क्या हो गया कि उनको तो ये सैलरी इस फंड से निकाल के दी ही जाएगी और किसी भी तरीके की वोटिंग नहीं होगी इस सैलरी के अगेंस्ट। यानी एक बार अगर प्रेसिडेंट को अपॉइंट कर दिया गया कि हाँ भाई इतनी तनख्वाह इनको दी जाएगी तो मतलब इतनी तनख्वाह उनको दी जाएगी। अभी वो तनख्वाह अगर आपको बढ़ानी है तो ऑब्वियसली आपको कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ज्यादा पैसा निकालना पड़ेगा। अभी तनख्वाह बढ़ाने के लिए और कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से वो पैसा निकालने के लिए जो कि चार्ज्ड है on the consolidated fund of India, उसके लिए आपको Money Bill पास कराना पड़ेगा। तो ये भी Money Bill की कैटेगरी में आता है। उसके बाद देखिए क्या लिख रखा है, the receipt of money on account of the consolidated fund of India और the public account of India और द कस्टडी और issue of such money और the audit of the accounts of the union और द स्टेट। यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में कोई पैसा आया, पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया में कोई पैसा आया, उससे निकला, उस पैसे की कस्टडी, उस पैसे को किस तरीके से इशू करना है, जो यूनियन गवर्नमेंट के अकाउंट्स हैं, स्टेट गवर्नमेंट के अकाउंट्स हैं, इसका ऑडिट किस तरीके से करना है, इससे रिलेटेड कोई नियम कानून बनाना है तो वो भी Money Bill कैटेगरी में आएगा। अभी जो सातवां पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, any matters incidental to any of the matters specified above. यहां पे इंसिडेंटल का शब्द क्या होता है? अगर आप इंसिडेंटल शब्द का मतलब ढूंढते हो डिक्शनरी में तो आपको पता चलेगा happening as a minor accompaniment to something else, यानी कि Money Bill को पास कराने में Money Bill से रिलेटेड मैटर्स भी आपको पास कराने पड़ेंगे। तो ये जितने भी मैंने शुरू के छह पॉइंट्स बताए जो कि किसी एक बिल को Money Bill बनाएंगे आर्टिकल 110 ऑफ द indian constitution के अंदर, अगर इस केस में Money Bill से रिलेटेड अगर कोई दूसरा प्रोविजन को पास कराना है तो उसको भी आप Money Bill की कैटेगरी में रखोगे। और इस सेवेंथ वाले पॉइंट को सबसे ज्यादा आप कह सकते हो कि मिस यूटिलाइज किया जाता है। तो भैया ये जो छह पॉइंट्स हैं काफी ब्रॉड है। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से खर्चा करना, ठीक है, अप्रोप्रिएशन करना सीएफआई से बाहर, तो इससे रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट इश्यूज को आप Money Bill बोल के पास करा सकता है अगर रूलिंग गवर्नमेंट चाहे, बट वो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो सेवेंथ वाला पॉइंट है, any matter incidental to any of the matter specified above, ये Article 110 की डेफिनेशन को बहुत बड़ा कर देता है। लेकिन एक कुछ और चीजें भी लिखी हैं। एक बिल को Money Bill नहीं बोला जाएगा अगर वो उसमें तीन चीजें आ जाती हैं, स्पेसिफिकली लिख रखा है। अगर कोई फाइन लगाया जाता है या पिक्यूनरी पेनाल्टीज लगाई जाती हैं। पिक्यूनरी पेनाल्टीज का मतलब होता है कि पैसे से रिलेटेड पेनाल्टी, तो कहीं पैसे से रिलेटेड पेनाल्टी लगाई गई, फाइन लगाई गई, तो फाइन लगाने के लिए, पेनाल्टी लगाने के लिए जो बिल आप लेके आओगे वो Money Bill की कैटेगरी में नहीं आएगा। दूसरी बात देखिए, द डिमांड और payment for fees for licenses और फीस फॉर सर्विसेज रेंडर। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत सारे लोगों की सर्विसेज लेती है, हो सकता है ऐसी कोई प्राइवेट गवर्नमेंट हो, प्राइवेट कंपनी हो जो सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई सर्विस दे रही है, तो उस सर्विस का पेमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट को उस प्राइवेट कंपनी को करना पड़ेगा, पहली चीज। दूसरी चीज, आपको पता है कि सरकार स्पेक्ट्रम एलोकेशन करती है, एक्सपोर्टर स्पेक्ट्रम एलोकेशन के लिए पैसा लेती है सरकार, लाइसेंस फीस। तो इन सब पैसों से रिलेटेड अगर कोई नियम कानून बनाना है, चीजें लेके आनी है, तो उसको Money Bill की कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा। और तीसरा पॉइंट जो कि मैंने पहले भी आपको बताया था, the imposition, abolition, remission, alteration और regulation of any tax by any local authority और बॉडी फॉर लोकल पर्पस, यानी किसी लोकल अथॉरिटी के द्वारा, लोकल पर्पस के द्वारा किसी भी तरीके के टैक्स को इंपोज किया गया, एबॉलिश किया गया, रेमिशन किया गया, अल्टरेशन किया गया, रेगुलेशन किया गया, तो उसको भी Money Bill की कैटेगरी में नहीं लाया करें। आपसे अगर ये पूछा जाए कि Money Bill एक Money Bill है या नहीं है, इस चीज को डिसाइड करने की ताकत किसके पास है, तो इस चीज को डिसाइड करने की ताकत है भैया हमारे स्पीकर साहब के पास। तो speaker of the Lok Sabha is the sole authority जो इस बात को डिसाइड करेगा कि भैया एक बिल Money Bill है कि नहीं। और खास बात दोस्तों ये है कि स्पीकर ने एक बार डिसीजन ले लिया कि ये पर्सन Money Bill, ये बिल Money Bill है या ये बिल Money Bill नहीं है, तो इस चीज को आप किसी कोर्ट ऑफ लॉ में क्वेश्चन नहीं कर सकते, किसी हाउस ऑफ पार्लियामेंट में क्वेश्चन नहीं कर सकते, इवन प्रेसिडेंट भी क्वेश्चन नहीं कर सकता। यानी एक बिल Money Bill है या नहीं है, ये speaker of the Lok Sabha decide करेगा, और स्पीकर ऑफ द लोकसभा जो डिसाइड कर देगा उसको फाइनल माना जाएगा, उसके अगेंस्ट किसी भी तरीके की कोई भी अपील किसी भी कोर्ट में नहीं जा सकती, ना प्रेसिडेंट के पास, ना लोकसभा के पास, ना लोकसभा के पास। अब होता यह है कि Money Bill आया, स्पीकर ने Money Bill के ऊपर यह पॉइंट आउट किया कि हाँ भाई ये Money Bill है, उस Money Bill को लोकसभा में पास कराया गया और लोकसभा में पास कराने के बाद वो Money Bill पहुंचा अभी राज्यसभा। तो देखिए एक Money Bill लोकसभा में आया, लोकसभा से पास होने के बाद वो राज्यसभा में पहुंचा और राज्यसभा में पहुंचने से पहले जो स्पीकर है वो सर्टिफाई करेगा कि हाँ भाई ये वाला जो Money Bill है ये एक्चुअली में Money Bill है। अब स्पीकर यहाँ पे सर्टिफाई क्यों कर रहा है? मैंने ऑर्डिनरी बिल्स के केस में आपको बताया था कि ऑर्डिनरी बिल्स जब लोकसभा से पास हो जाते हैं, अगर वो लोकसभा में इंट्रोड्यूस होते हैं तो आपका Ordinary Bill राज्यसभा में भी इंट्रोड्यूस होता है, लेकिन Money Bill केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है, राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं होता। उस पर भी हम थोड़ी देर में आ रहे हैं। तो जब लोकसभा में एक Ordinary Bill पास हो जाता है, उसके बाद स्पीकर ऑथेंटिकेट करता है कि हाँ भाई इस हाउस ने इस बिल को पास करा दिया और फिर राज्यसभा में चला जाता है। लेकिन जब Money Bill की बात आती है, Money Bill में स्पीकर सर्टिफाई करेगा कि ये बिल Money Bill है, वो लोकसभा में पास हो जाएगा और फिर वो राज्यसभा में पहुंचेगा। अब जब राज्यसभा में पहुंचेगा तो राज्यसभा के पास कितनी ताकत है उस Money Bill को लेके? राज्यसभा के पास बहुत रिस्ट्रिक्टेड ताकत है। क्या रिस्ट्रिक्टेड ताकत है राज्यसभा के पास, वो मैं आता हूं। एक और बात, Money Bill लोकसभा में इंट्रोड्यूस होगा, ये मैंने आपको बता दिया। Money Bill राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं हो सकता, केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस होगा। और लोकसभा में भी इंट्रोड्यूस होने से पहले Money Bill के ऊपर प्रायर रिकमेंडेशन होना चाहिए प्रेसिडेंट का। तो Money Bill को लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है after prior recommendation of the president. और Money Bill को इंट्रोड्यूस करने के लिए एक मिनिस्टर की जरूरत है। प्राइवेट मेंबर Money Bill को इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता। तो कोई जो गवर्नमेंट मेंबर है, यानी कि जो आप कह सकते हो मिनिस्टर है, वही Money Bill को लोकसभा में इंट्रोड्यूस करेगा। कोई भी प्राइवेट मेंबर Money Bill को लोकसभा में इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता। वापस आते हैं कि जब राज्यसभा में वो Money Bill पहुंचा, अभी राज्यसभा में Money Bill पहुंचा, राज्यसभा की पावर्स बहुत रिस्ट्रिक्टेड है। राज्यसभा एक Money Bill को रिजेक्ट नहीं कर सकता, राज्यसभा एक Money Bill को अमेंड भी नहीं कर सकता। Ordinary Bill को राज्यसभा रिजेक्ट भी कर सकता था, Ordinary Bill को राज्यसभा अमेंड भी कर सकता था। लेकिन जब Money Bill पहुंचेगा राज्यसभा के पास तो राज्यसभा के पास ताकत नहीं उसको अमेंड करने की। हाँ, राज्यसभा रिकमेंडेशंस दे सकता है, राज्यसभा बता सकता है कि भाई ये जो Money Bill है आप इसमें ये ये चेंजेस कर दीजिए। तो भाई रिकमेंडेशन देने की ताकत है आपकी राज्यसभा के पास। उन रिकमेंडेशन को मानना है नहीं मानना है ये भाई बिल्कुल एक अलग चीज हो गई। अब आप देखो, राज्यसभा को 14 दिन के अंदर Money Bill के ऊपर डिस्कशन लेना ही लेना है। तो लोकसभा से जब राज्यसभा में बिल पहुंचा, राज्यसभा के पास समय है 14 डेज का। तो 14 डेज में राज्यसभा क्या क्या कर सकता है, या तो उस Money Bill को वो एक्सेप्ट कर लेगा, या फिर वो उस Money Bill को एक्सेप्ट नहीं करेगा, पेंडिंग रखेगा, चूंकि वो रिजेक्ट कर नहीं सकता, वो अमेंड कर नहीं सकता। या फिर राज्यसभा ये कर सकता है कि उसके ऊपर रिकमेंडेशंस देके उस बिल को वापस लोकसभा के पास भेज दे। तो ये पॉसिबिलिटीज हैं राज्यसभा के पास। अब मान लीजिए राज्यसभा ने बिल को एक्सेप्ट कर लिया तो Money Bill एक्सेप्ट हो गया भाई, सीधी सी बात है। फिर वो प्रेसिडेंट के पास चला जाएगा सिग्नेचर के लिए। राज्यसभा रिजेक्ट कर नहीं सकता, राज्यसभा अमेंड कर नहीं सकता, राज्यसभा रिकमेंडेशंस दे सकता है। तो मान लीजिए रिकमेंडेशंस के साथ राज्यसभा वापस भेजता है लोकसभा के पास Money Bill को। अभी लोकसभा के पास दो ऑप्शन है, या तो वो राज्यसभा के रिकमेंडेशन को मान ले, तो अगर वो राज्यसभा के रिकमेंडेशन को मान ले तो मॉडिफाइड फॉर्म में वो बिल पास हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन लोकसभा के पास क्या है कि वो राज्यसभा के रिकमेंडेशन को ना माने। तो अगर लोकसभा राज्यसभा के रिकमेंडेशन को नहीं मानती तो जिस ओरिजिनल फॉर्म में लोकसभा ने उस Money Bill को पास किया था उसमें वो पास हो जाएगा।
और आखिरी ऑप्शन ये है कि राज्यसभा उस बिल पे 14 दिन तक कोई भी एक्शन ना ले, उसको पेंडिंग रखे। तो अगर राज्यसभा उसको पेंडिंग रखता है तो 14 दिन बीतते ही उस बिल को उस ओरिजिनल फॉर्म में पास मान लिया जाएगा जिस ओरिजिनल फॉर्म में लोकसभा ने उसको पास कराया था। तो जहाँ Ordinary Bill में हम देखते हैं कि लोकसभा के पास और राज्यसभा के पास बराबर की ताकत है, वहाँ Money Bill के केस में राज्यसभा के पास ना के बराबर ताकत है। बस ये रिकमेंडेशंस को प्रेजेंट कर सकते हैं। हालाँकि रिकमेंडेशंस को देखिए प्रपोज करना भी एक बड़ी बात है। क्यों बड़ी बात है? क्योंकि जब राज्यसभा रिकमेंडेशंस को प्रपोज करती है तो उसकी प्रॉपर रिपोर्टिंग होती है। राज्यसभा टीवी से पूरी दुनिया देखती है, पूरा इंडिया देखता है कि भाई राज्यसभा क्या रिकमेंडेशंस दे रहा है। अगर वो रिकमेंडेशंस अच्छे हैं तो मीडिया और जो अलग अलग हाउसेस हैं वो लोकसभा के ऊपर प्रेशर डालेंगे कि भाई ये सही रिकमेंडेशंस दे रहे हैं, आप इनकी बात मानिए। और जब लोगों का जो व्यू पॉइंट है किसी एक चीज के फेवर में जाएगा तो लोकसभा भी इसको इग्नोर नहीं कर सकती। बहरहाल आप देखिए कि Money Bill के ऊपर राज्यसभा के पास ज्यादा ताकत नहीं है। अब एक बार Money Bill लोकसभा से और राज्यसभा से पास हो गया, अभी जैसे भी पास हुआ वो पास हो गया, अमेंडेड फॉर्म में, मॉडिफाइड फॉर्म में या ओरिजिनल फॉर्म में, जो भी है वो सारे सिनारियो मैंने आपको बता दिए। उसके बाद वो बिल जाता है प्रेसिडेंट के पास। अभी प्रेसिडेंट के पास क्या क्या ऑप्शन है? प्रेसिडेंट या तो उस बिल पे अपनी एसेंट देगा, प्रेसिडेंट या तो उस बिल पे अपनी एसेंट नहीं देगा। प्रेसिडेंट यहाँ पे रिकंसीडरेशन ऑफ द हाउस के लिए उस बिल को वापस नहीं भेज सकता। तो प्रेसिडेंट की पावर्स यहाँ पे लिमिटेड है। Ordinary Bill के केस में प्रेसिडेंट एक्सेप्ट भी कर सकता था, रिजेक्ट भी कर सकता था और बिल को वापस रिकंसीडरेशन के लिए लोकसभा राज्यसभा के पास भेज भी सकता था। Money Bill को या तो एक्सेप्ट करेगा प्रेसिडेंट या रिजेक्ट करेगा। अभी प्रेसिडेंट नॉर्मल कर केसेस में उसको एक्सेप्ट कर ही लेता है, क्योंकि Money Bill को लोकसभा में जब इंट्रोड्यूस किया जाता है उसके लिए prior recommendation of the president की जरूरत है। तो पहले ही प्रेसिडेंट के पास वो Money Bill जा चुका है तो मोस्ट प्रोबेबली प्रेसिडेंट उसके ऊपर अप्रूवल दे ही देगा, अनटिल अनलेस कि ऐसा कोई रिकमेंडेशन बाद में इंक्लूड कर लिया गया हो जो प्रेसिडेंट ना चाहता हो। तो भैया ऑर्डिनरी और Money Bill के बीच के फर्क को हमने थोड़ा बहुत देखा। एक ऑर्गेनाइज तरीके से टेबल बना के समझते हैं। टेबल बना के समझने से पहले एक बार बेसिक इंफॉर्मेशन ले लेते हैं किसके बारे में, Financial Bills के बारे में। भैया Financial Bills होते क्या हैं? देखिए Financial Bills वो हैं जो फिस्कल मैटर से डील करते हैं, यानी पैसों का खर्चा है तो मतलब Financial Bill पास करा के पैसों का खर्चा करने की परमिशन लेनी पड़ेगी, रेवेन्यू लेने की और एक्सपेंडिचर करने की परमिशन लेनी पड़ेगी। देखिए Financial Bill होते हैं तीन प्रकार के। पहले प्रकार के Financial Bill होते हैं Money Bill, जो कि आते हैं आर्टिकल 110 के अंदर, ये मैंने थोड़ी देर पहले आपको समझाया। दूसरे प्रकार के बिल होते हैं Financial Bills of type 1, जो कि आते हैं आपके आर्टिकल 117 क्लॉज 1 के अंदर। तीसरे प्रकार के Financial Bills होते हैं Financial Bills of type 2, जो कि आपके आते हैं आर्टिकल 117 क्लॉज 3 के अंदर। तो Financial Bills of type 1 article 117 clause 1, Financial Bills of type 2 article 117 clause 3।
ओके, तो भैया अब यहाँ पे समझ में आ गया कि Financial Bill एक ब्रॉड टर्म है और इसके अंदर तीन तरह के बिल आ रहे हैं, जिसमें से एक Money Bill है, एक Financial Bill टाइप 1 है, एक Financial Bill टाइप 2 है। तो सारे Money Bills Financial Bills हैं, लेकिन सारे Financial Bills Money Bills नहीं है, एज सिंपल एज दैट। तो केवल वो Financial Bills Money Bill की कैटेगरी में आते हैं जो Article 110 में जो लिखा है उसके हिसाब से होंगे। और कोई बिल Money Bill है या नहीं है, इसको डिसाइड करने की ताकत किसको दे रखी है हमारे संविधान ने? स्पीकर ऑफ द लोकसभा को। जब Financial Bills टाइप 1 और टाइप 2 की बात होती है तब प्ले में कौन सा आर्टिकल आ जाता है? Article 117 ऑफ द Constitution. इसको हम अगली वीडियो में देखेंगे। अब बात करते हैं डिफरेंस बिटवीन Ordinary Bill और Money Bill. इंपॉर्टेंट डिफरेंस है ये। पहला डिफरेंस, Ordinary Bill को आप लोकसभा में भी एक्सेप्ट कर सकते हो, Ordinary Bill को आप राज्यसभा में एक्सेप्ट कर सकते हो। Money Bill में आपको बताया कि इसको आप लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस कर सकते हो। उसके बाद Ordinary Bill को एक मिनिस्टर भी इंट्रोड्यूस कर सकता है और एक प्राइवेट मेंबर भी इंट्रोड्यूस कर सकता है। तो एक प्राइवेट मेंबर यानी कि ऐसा कोई एमपी जो कि मिनिस्टर नहीं है वो भी Ordinary Bill को लेके आ सकता है, हालांकि उसकी ड्राफ्टिंग सिर्फ उसके भरोसे होगी। लेकिन Money Bill को केवल एक मिनिस्टर लेके आ सकता है और वो भी केवल लोकसभा में। Ordinary Bill को इंट्रोड्यूस करने के लिए prior recommendation of the president की जरूरत नहीं है। Money Bill को इंट्रोड्यूस करने के लिए prior recommendation of the president की जरूरत है। Ordinary Bill को राज्यसभा अमेंड भी कर सकती है, Ordinary Bill को राज्यसभा रिजेक्ट भी कर सकती है। Money Bill को ना राज्यसभा अमेंड कर सकती है और ना राज्यसभा रिजेक्ट कर सकती है, हालांकि राज्यसभा रिकमेंडेशंस प्रपोज कर सकती है। यानी जो भी Money Bill आया है राज्यसभा के पास लोकसभा की तरफ से, उसके ऊपर रिकमेंडेशंस प्रपोज करने की ताकत है किसके पास? राज्यसभा के पास। राज्यसभा के पास कोई Ordinary Bill आया है तो 6 महीने तक उस Ordinary Bill को डिटेन करके रोक के रख सकती है राज्यसभा। लेकिन राज्यसभा के पास अगर कोई Money Bill आया है तो 14 दिन के अंदर अंदर राज्यसभा को उसके ऊपर डिसीजन लेना है। अगर डिसीजन नहीं लिया तो वो उस फॉर्म में पास मान लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक और फर्क है, Ordinary Bill जो 6 महीने तक राज्यसभा में पास नहीं हुआ उसके बाद वो ऑटोमेटिकली पास नहीं माना जाता है Money Bill की तरह। 6 महीने के बाद प्रेसिडेंट चाहे तो एक ज्वाइंट सिटिंग बुला सकता है दोनों हाउसेस की, और उस ज्वाइंट सिटिंग पे वोटिंग पड़ेगी और जिसकी मेजोरिटी होगी वो जीत ले जाएगा। अब आपको भी पता है कि भैया 543 मेंबर्स हैं लोकसभा में और 245 मेंबर्स हैं आपके, 245 मेंबर्स हैं राज्यसभा में। तो यहाँ पे मेजोरिटी लेके आना लोकसभा में जिस पार्टी की मेजोरिटी है उसके लिए बहुत आसान होगा। तो भैया Ordinary Bill को राज्यसभा मैक्सिमम 6 महीने के लिए रोक सकती है और 6 महीने के बाद प्रेसिडेंट एक ज्वाइंट सिटिंग बुला सकता है। वहीं पे जब Money Bill की बात होती है तो Money Bill को राज्यसभा केवल 14 दिन के लिए रोक सकती है। 14 दिन बाद वो उस फॉर्म में पास माना जाएगा जिस फॉर्म में लोकसभा ने उसको पास किया था। बाकी जितने भी मैनिफेस्टेशन है मैंने आपको बता दिए।
फिर भाई जब एक Ordinary Bill को लोकसभा से राज्यसभा में इंट्रोड्यूस किया जाता है, अगर वो लोकसभा में ओरिजिनेट हुआ हो, वैसे तो मैं आपको बता चुका हूं कि एक Ordinary Bill राज्यसभा में भी ओरिजिनेट हो सकता है, तो अगर एक Ordinary Bill लोकसभा में ओरिजिनेट हुआ है तो वो राज्यसभा में जाने से पहले स्पीकर उसको ऑथेंटिकेट करेगा, यानी बस ये बोलेगा कि भाई ये बिल इस हाउस से पास हो गया। लेकिन जब एक Money Bill लोकसभा से राज्यसभा में जाएगा और Money Bill केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है, तो वहां पे स्पीकर सर्टिफाई करेगा कि this is a money bill. Speaker बताएगा कि ये Money Bill है, क्योंकि एक बिल Money Bill है या नहीं है इसको डिसाइड करने की ताकत केवल स्पीकर के पास है। फिर भाई बात करते हैं कि एक बार एक Ordinary Bill लोकसभा राज्यसभा से पास हो गया तो भैया प्रेसिडेंट की एसेंट के बाद वो नियम कानून बन जाएगा। अगर कोई डेडलॉक हो जाता है लोकसभा राज्यसभा में तो ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जा सकती है, लेकिन Money Bill के केस में किसी भी तरीके की ज्वाइंट सिटिंग का कोई भी एग्रीमेंट नहीं है। लोकसभा राज्यसभा की ज्वाइंट सिटिंग Money Bill के केस में नहीं होती, लोकसभा राज्यसभा की joint sitting constitutional amendment bill के केस में नहीं होती, और लोकसभा के अप्रूव होने के बाद और राज्यसभा मान लो पेंडिंग हो भी जाता है, चौदह दिन बीत जाते हैं, तो उसके बाद भी उस Money Bill को प्रेसिडेंट के सिग्नेचर के लिए भेज दिया जाएगा और प्रेसिडेंट का सिग्नेचर मिल ही जाएगा, क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली उस Money Bill को प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन से ही इंट्रोड्यूस किया जाता है। आगे बात करते हैं, अगर Ordinary Bill किसी मिनिस्टर ने इंट्रोड्यूस किया है और वो Ordinary Bill लोकसभा में डिफीट हो जाता है तो उस केस में गवर्नमेंट रिजाइन कर सकती है, चूंकि गवर्नमेंट लोकसभा में उस बिल को पास नहीं करा पाई जहां पे उसकी मेजॉरिटी है। चूंकि लोकसभा में एक पॉलिटिकल पार्टी की मेजॉरिटी थी तभी तो उसने सरकार बनाई, उसके पास मेजॉरिटी थी तो सरकार बना पाए। तो भाई अगर लोकसभा में आपने सरकार बनाई है, आपके पास मेजॉरिटी है, तो वहां पे Ordinary Bill आप पास करा लो। अगर आप नहीं पास करा पाए इसका मतलब कि आपकी मेजॉरिटी है ही नहीं लोकसभा में, तो इस केस में जो गवर्नमेंट है वो रिजाइन कर सकती है। अगर Money Bill डिफीट हो जाता है लोकसभा में तो पक्का गवर्नमेंट का रेजिग्नेशन है, क्योंकि देखिए लोकसभा में ही में के पास ही Money Bill के केस में ज्यादातर ताकत है, राज्यसभा तो ना के बराबर ताकत। ये अभी हमने डिस्कस किया कैसे। तो भैया Money Bill भी लोकसभा में पास हो जाना चाहिए। अगर रूलिंग गवर्नमेंट Money Bill को लोकसभा में नहीं पास करा पाई तो लोकसभा में रूलिंग गवर्नमेंट को रिजाइन करना पड़ेगा। फिर भाई अगर एक Ordinary Bill लोकसभा राज्यसभा के अप्रूवल के बाद प्रेसिडेंट के पास जाता है तो प्रेसिडेंट उसको अप्रूव कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है या रिकंसीडरेशन ऑफ द हाउस के लिए वापस भेज सकता है। लेकिन Money Bill के केस में ना प्रेसिडेंट उसको प्रेसिडेंट उसको रिकंसीडरेशन के लिए वापस नहीं भेज सकता, या तो प्रेसिडेंट Money Bill को एक्सेप्ट करेगा या प्रेसिडेंट Money Bill को रिजेक्ट करेगा। For the reconsideration of the house money bill को वापस लोकसभा राज्यसभा के पास प्रेसिडेंट नहीं भेज सकता। नॉर्मल कल वो अप्रूवल दे देता है क्योंकि उसके प्रायर रिकमेंडेशन के साथ ही आया था। Thank you for watching friends. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए नहीं किया हो, और लाइक किए बिना मत जाइएगा।